नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं Mission Competition. तो Edu Teria का Vol 2 हमारे चैनल पर लगातार चलाया जा रहा है। दो प्रैक्टिस सेट दे दिया जा चुका है और आज का जो प्रैक्टिस सेट होगा होगा प्रैक्टिस सेट नंबर तीन। इससे पहले हमारा प्लेटफॉर्म का भी चल रहा था, Vol 3 हमने कंप्लीट करवाया है। उससे पहले Edu Teria का Vol 1 हमने कंप्लीट करवाया है। तो बिहार दरोगा के लिए लगातार प्रैक्टिस सेट हमारे चैनल पर चल रहा है। अब बात यहाँ ये है कि बहुत से बच्चे नाक बजाएंगे, रोएंगे कि भैया कोरोना आ गया, लॉकडाउन चल रहा है, एग्जाम कैंसिल हो रहे हैं, हम नहीं पढ़ेंगे। तो मत पढ़ो, मत पढ़ो, नौकरी अगर लेना है तो पढ़ना पड़ेगा सीधे भैया, ठीक है। ये स्लोगन ध्यान में रख लो, जागो लड़ो या फिर मरो, ठीक है ना। नहीं पढ़ोगे तो मरोगे ही, कहीं के नहीं रहोगे, सीधी सी बात है। तो पढ़ना तो पड़ेगा। पहले वाला भी वैकेंसी जो था 20 में कोरोना आया, 19 वाला वैकेंसी 20 के आखिर में करवाया गया ना भाई, एग्जाम्स होंगे, अभी सिर्फ कैंसिल किए गए हैं। तो इसको आप अपने लिए अपॉर्चुनिटी समझो कि आपको मौका दिया जा रहा है, दो महीने डेढ़ महीने का फिर से आपको एक्स्ट्रा मौका मिल गया। तो जो यूटिलाइज करने वाले बच्चे हैं इसको यूज़ कर लेंगे, जो रोने वाले बच्चे हैं वो वैसे ही पहले भी रोते थे, अभी भी रोएंगे। पहले रोते थे कि भ्रष्टाचार है, अब रोएंगे कोरोना है, सरकार एग्जाम नहीं करवा रही है। तो बस यही बात है। चलिए खैर बकवास बिना किए हुए चलिए आज का जो ये है प्रैक्टिस सेट नंबर तीन हम स्टार्ट करते हैं फटाफट से। हाँ जी भैया, तो ये आ गया हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री, ठीक है। चलिए फटाफट से इसको स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन मैं लेता हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चलिए okay very good. First question है हमारा, अपने विरोधियों के प्रति कि, किसने कठोर लौह एवं रक्त की नीति का पालन किया था? कल के भी क्वेश्चन में ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, कल के सेट में भी ये क्वेश्चन आया था, तो मैंने आपको बताया ही था, I hope आपको याद होगा, ठीक है। बलबन, ठीक है, सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बलबन ने अपने विरोधियों के लिए, विरोधियों के अगेंस्ट लॉ एवं रक्त की नीति इसने इसी का पालन किया था। और बलबन का जो वास्तविक नाम अगर पूछा जाए, ये एग्जाम में आता है, तो उसका जो रियल नेम था वो बहाउद्दीन था, ठीक है। और यह जो है इल्तुतमिश का गुलाम था, ठीक है। इल्तुतमिश को ध्यान रखें, गुलाम और गुलाम कहा जाता है, और बलबन जो है इल्तुतमिश का गुलाम था, ठीक है। इसने ही सिजदा एवं पाबौस प्रथा की भी स्टार्ट करा था। ये सब मैंने कल आपको बताया है। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। फिरोज तुगलक के द्वारा लगाया गया सिंचाई कर उपज का कुल कितना भाग होता था? तो इसके द्वारा जो सिंचाई कर जो लगाया था इसका उपज का एक बट्टा दस भाग होता था, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। अकबर द्वारा इलाही संवत की शुरुआत जो है किस वर्ष की गई? तो अकबर द्वारा इलाही संवत की जो शुरुआत है ये करा गया था अठारह सौ तिरपन में। बी हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे मराठा का मैकियावेले कहा गया है? तो मराठों का मैकियावेले का अगर बात कहें तो ये कहा गया है नाना फडणवीस को, ठीक है। ये यहाँ एब्सोल्यूट हमारा करेक्ट हो जाएगा। फाइव नंबर देखते हैं, पाहुल प्रणाली की शुरुआत किसके द्वारा किया गया? देखिए पाहुल प्रणाली की जो शुरुआत है ये स्टार्ट किया गया था गुरु गोविंद के द्वारा। सी यहाँ करेक्ट हो जाएगा हमारा, ठीक है। सिख धर्म के दसवें गुरु थे ये गुरु गोविंद और अंतिम गुरु गुरु भी थे, ठीक है। इन्हीं के द्वारा पाहुल पद्धति की शुरुआत की गई थी। गुरु गोविंद सिंह का जन्म बहुत बार पूछा गया है, तो ध्यान रखिए गुरु गोविंद सिंह का जन्म जो है ना सोलह सौ छियासठ में होता है, यानी कि वन ट्रिपल सिक्स। बहुत आसान है इनका डेट याद रखना, ठीक है। कहाँ हुआ था? तो पटना में हुआ था। सिक्स नंबर देखते हैं, मुस्लिम शिक्षा के विकास के लिए प्रथम मदरसा की स्थापना कब की गई थी? तो प्रथम मदरसा की स्थापना जो अगर इसकी बात की जाए तो सत्रह सौ इक्यासी में की गई थी। बी यहाँ हमारा करेक्ट हो जाएगा।
नंबर सेवन देखते हैं, दास प्रथा का अंत किस गवर्नर जनरल के शासनकाल के दौरान किया गया था? दास प्रथा का अंत जो है ये लॉर्ड एलनबरो के शासनकाल के टाइम में किया गया था, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, दास प्रथा का अंत जो है 1843 में एक्ट फाइव के द्वारा, किसके द्वारा? एक्ट फाइव के तहत इसका समाप्ति किया गया था। और इस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड एलनबरो था। इसका शासनकाल अगर पूछा जाए कब से कब तक था, तो 1842 से लेके और 44 तक था, ध्यान रखिए बात। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट क्या बोला जा रहा है। देखिए, प्रसिद्ध रिम्पाओ विद्रोह का जो संबंध है किस राज्य से है? तो रिम्पाओ विद्रोह जो ये है इसका रिलेशन है आंध्र प्रदेश से, ये यहाँ करेक्ट हो जाएगा हमारा। नाइन, भारतीय सुधार समिति की स्थापना किसने की थी? देखिए, भारतीय सुधार समिति की जो स्थापना करा गया था वो दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था, ये करेक्ट हो जाएगा। ठीक, टेन नंबर देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान फैजाबाद में इसका नेतृत्व किसने किया था? देखिए, फैजाबाद में जो नेतृत्व किया था ये मौलवी अहमदुल्ला के द्वारा किया गया था फैजाबाद में। ठीक है, 1857 का जो रिवॉल्ट हुआ था ये फैजाबाद में मौलवी अब्दुल्ला ने किया था। और बरेली फतेहपुर में इसका नेतृत्व किसने किया था? खान बहादुर खां और अजीमुल्ला। ठीक है, बरेली में खान बहादुर खां और फतेहपुर में अजीमुल्ला। ये यूपी से सारा रिलेटेड चीज़ें हैं तो ध्यान में रखिए, पूछा जाता है। ठीक है, अगर आप यूपी के एग्जाम में भी बैठने वाले हैं, जैसे यूपी दरोगा है, यूपी पीसीएस है, यूपी आर ओ आर ओ आने वाला है, तो इन सब में ये सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं, तो ध्यान में बिल्कुल ही रखें। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं, कैबिनेट मिशन 1946 को मुस्लिम लीग ने कब स्वीकार किया था? तो इसको मुस्लिम लीग ने जो स्वीकार किया ये 6 जून 1946 को स्वीकार किया था। ठीक है, बी यहाँ हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। बारह नंबर देखते हैं क्या है, भगत सिंह को फांसी की सज़ा सुनाने वाला न्यायाधीश निम्नलिखित में से कौन था? तो भगत सिंह को जो फांसी सुनाने वाला जो न्यायाधीश था यानी जो जज था वो थे जी सी हिल्टन। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। भगत सिंह को फांसी जो है कब हुआ था? तो 23 मार्च उन्नीस सौ इकतालीस, इकतीस में लाहौर जेल में भगत सिंह को फांसी दी गई थी। ठीक है, और भगत सिंह को ही शहीद आजम की उपाधि दी जाती है। और इनको जो फांसी की सजा सुनाया वो जज कौन था? तो जी सी हिल्टन था। ध्यान रखिए, नाम पूछा गया हुआ है, पूछा जा सकता है दोबारा से। ठीक है, चलिए थर्टी नंबर देखते हैं, आग का आविष्कार किस काल के दौरान हुआ? देखिए, आग का आविष्कार जो है ना ये पूरा पाषाण काल के दौरान हुआ, बी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और अगर बात करें पहिए का आविष्कार कब हुआ तो ये नव पाषाण काल के दौरान पहिए का यानी कि व्हील जिसको बोलते हैं, चक्का, ठीक है, उसका आविष्कार हुआ। चलिए फोर्टीन नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से जो है किस स्थान से नर्तकी की कांस की मूर्ति जो है प्राप्त की गई है, ये बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, देखिए मोहनजोदड़ो हो जाएगा, सी यहाँ एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। पंद्रह नंबर देखते हैं क्या है पंद्रह नंबर, प्रसिद्ध राजवैद्य जीवक किसके दरबार में रहते थे? देखिए जो प्रसिद्ध राजवैद्य थे जीवक, ये दरबारी थे किसके? तो ये बिंबिसार के दरबारी थे। ये यहाँ हमारा बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा।
ये जो है बिंबिसार के दरबार में रहते थे और इन्होंने महात्मा बुद्ध की जो है ना सेवा में राजवैद्य जीवक को भेजा था। किसने? बिंबिसार ने भेजा था, महात्मा बुद्ध के सेवा में इनको भेजा भेजा गया था बिंबिसार के द्वारा, ठीक है। और बिंबिसार ने करीब बावन वर्षों तक मगध पर शासन किया था, ठीक है। और इसे इसने जो है बिंबिसार ने राजगृह राजगृह को अपना कैपिटल बनाया हुआ था, ठीक है। सिक्सटीन, किस वर्ष राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया था? देखिए राष्ट्रीय नियोजन समिति का जो गठन है ये 1938 में किया गया था। ये यहाँ हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए सेवनटीन नंबर देखते हैं क्या है। दुर्गापुर इस्पात कारखाने की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई? तो दुर्गापुर इस्पात कारखाने की जो शुरुआत है ये जो किया गया, ये देखिए द्वितीय सेकंड पंचवर्षीय योजना के दौरान किया गया। ये कब से कब तक था? तो इस योजना का कार्यकाल अगर बात किया जाए तो 1956 से 1961 तक था, ठीक है। चलिए अठारह नंबर देखते हैं। भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण यानी आईआरडीए का मुख्यालय कहाँ पे है? आईआरडीए का मुख्यालय ध्यान रखें हैदराबाद में है, सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नाइनटीन नंबर देखते हैं क्या बोला जा रहा है। देखिए नाइनटीन में निम्नलिखित में से कौन अप्रत्यक्ष कर का एग्जाम्पल है? तो अप्रत्यक्ष कर का जो एग्जाम्पल है, जो उदाहरण है, वो है सीमा शुल्क, सी करेक्ट हो जाएगा। बीस नंबर, प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स पुस्तक के जो लेखक है वो है मार्शल, बी यहाँ करेक्ट हो जाएगा, ठीक। चलिए इक्कीस नंबर देखते हैं। इक्कीस नंबर में क्या बोला जा रहा है, देखिए भेरघाट दर्रा किन दो स्थानों के बीच का संपर्क मार्ग है? तो भेरघाट दर्रा जो है ये ध्यान रखें मुंबई और पुणे के इन दोनों के बीच का जो है संपर्क स्थान है, ठीक है। भेरघाट दर्रा पश्चिम घाट के दर्रे हैं, जिसका जो अगर हाइट बोला जाए, ऊंचाई जो बोला जाए, वो लगभग 630 मीटर है। कितना? 630 मीटर। और ये मुंबई और पुणे के बीच का संपर्क मार्ग है, ठीक है, ध्यान रखें इस बात को। 22, धारला निम्नलिखित में से किसका सहायक नदी है? तो धारला जो है ध्यान रखें ये ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, बी करेक्ट हो जाएगा। धारला, कुलसी, मानस, तिस्ता, धनसिरी, ये सब जो है ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ हैं। ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो मानसरोवर झील के पास स्थित हिमानी से होता है, ठीक है। इसे तिब्बत में सांगपो तथा असम में दुहांग नाम से जाना जाता है, ये ध्यान रखें, ठीक है। पंचेश्वर परियोजना किन दो देशों की संयुक्त परियोजना है? तो पंचेश्वर परियोजना जो है ये देखिए इंडो नेपाल, ठीक है, भारत और नेपाल का जो है संयुक्त परियोजना है, बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, चलिए नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 24, भारत में कोयला भंडारण के मामले में कौन सा राज्य अग्रणी है, बिल्कुल टॉप पे है, आगे है? तो वो है झारखंड, सी करेक्ट हो जाएगा, राइट। 25, भारत सरकार ने राष्ट्रीय कृषि नीति की घोषणा किस वर्ष में की थी? तो भारत सरकार ने राष्ट्रीय कृषि नीति की जो घोषणा है वो साल 2000 में की थी, बी करेक्ट हो जाएगा हमारा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26 क्या बोला जा रहा है। देखिए, दक्षिणी सह्याद्री का निम्नलिखित में से सर्वोच्च शिखर कौन सा है? देखिए दक्षिणी सह्याद्री का जो सर्वोच्च शिखर है वो है केंद्रोन्मुखी, ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। उसका देखते हैं क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो कर्क रेखा जो है नहीं गुजरती है कहाँ से? तो मणिपुर से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है। डी यहाँ बिल्कुल ही हमारा करेक्ट हो जाएगा। देखिए कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है, ठीक है। कौन कौन से राज्य हैं? तो गुजरात है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, पश्चिम बंगाल है, त्रिपुरा है और मिजोरम है। तो यहाँ मणिपुर दूर दूर तक नहीं आता है, ठीक है। चलिए 28 देखते हैं क्या बोला जा रहा है। 28 में जावा सागर तथा हिंद महासागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो इसको जो जल संधि जोड़ती है वो है सुंडा जल संधि। बी यहाँ हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। उनतीस नंबर देखते हैं, किस महाद्वीप को मानव उत्पत्ति का केंद्र माना जाता है? तो मानव उत्पत्ति का जो केंद्र माना जाता है वो है अफ्रीका, इसी को माना जाता है। बी करेक्ट हो जाएगा। अफ्रीका महाद्वीप को मानव उत्पत्ति का केंद्र माना जाता है और इस महाद्वीप को पहाड़ों का महाद्वीप भी कहा जाता है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल अगर बात किया जाए सहारा, वो यहीं पे है, अफ्रीका महाद्वीप में ही है, ठीक है। तो बी यहाँ हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस मृदा का क्षेत्रीय विस्तार भारत में सबसे ज़्यादा है? तो वो जो मिट्टी जिसका भारत में जो है विस्तार फैलाव सबसे ज़्यादा है वो है जलोढ़ मिट्टी। सी यहाँ हमारा करेक्ट हो जाएगा। जलोढ़ मिट्टी भारत में सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। और इसका लगभग जो फैलाव है वो 45% यानी 45% भूमि पर फैला हुआ है, ठीक है। जलोढ़ मिट्टी में पोटास, कैल्शियम इनकी मात्रा भरपूर पाई जाती है। और यह मिट्टी में जो है ना, इस मिट्टी में कौन-कौन सी फसल होती है ये भी जान लें। तो इस मिट्टी मिट्टी में धान होता है, गेहूं का बुआई किया जाता है, गन्ने का बुआई किया जाता है, दलहन और ऐसे ऐसे बहुत से फसल हैं, ठीक है। इकतीस, मुरलेन राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? देखिए मुरलेन राष्ट्रीय उद्यान जो है वो मिजोरम में स्टैब्लिश्ड है। बी यहाँ हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। मिजोरम में कौन-कौन से और राष्ट्रीय उद्यान है ये ध्यान रखें। डम्फा है, मुरलीन है और ब्लू माउंटेन, ये सारे मिजोरम में ही राष्ट्रीय उद्यान है। और इस राष्ट्रीय उद्यान का यानी कि मुरलीन राष्ट्रीय उद्यान का स्थापना 1991 में किया गया था, ध्यान रखिए इस बात को। चलिए 32 देखते हैं, विश्व ओजोन दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये हर साल जो है ना देखिए 16 दिसंबर को मनाया जाता है। Sixty number D number option number D यानी 16 दिसंबर हमारा करेक्ट हो जाएगा। 33 देखते हैं क्या बोला जा रहा है। देखिए 33 में भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? देखिए भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम की जो शुरुआत है ये किया गया था 1962 में। बी यहाँ हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक। चलिए 34 देखते हैं। 34 में क्या बोला जा रहा है? देखिए अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ पे है? तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का जो मुख्यालय ये है जिनेवा में। सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है और इसकी स्थापना 1990 में यानी 1919 में इसकी स्थापना जो है करी गई थी। वर्तमान में इसका संगठन, इस संगठन में कितने देश हैं? तो एक देश इसके जो है सदस्य हैं, ठीक है। तो हमारा सी हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, उदय भूमि निम्न में से किस महापुरुष की समाधि स्थल है? देखिए उदय भूमि जो है ये के आर नारायणन की समाधि स्थल है। डी यहाँ हमारा करेक्ट हो जाएगा। थर्टी सिक्स, देश का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार निम्नलिखित में कौन सा है? देखिए देश का जो सबसे जो वीरता पुरस्कार जो सबसे टॉप मोस्ट है, जो सबसे प्रतिष्ठित है, वो है परमवीर चक्र। परमवीर चक्र यानी मतलब वीरों में वीर, परमवीर, ठीक है, ध्यान रखिए इसी चीज़ से आप समझ सकते हैं, वीरों में वीर यानी परमवीर यानी सबसे बड़ा वीर, ठीक है, परमवीर चक्र, यही जो है सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है हमारे कंट्री में। परमवीर चक्र देश का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है ना, और इस पुरस्कार में जो है अदम्य साहस, पराक्रम तथा वीरता का परिचय देने वाले सैनिकों को यह दिया जाता है। और इस पुरस्कार का जो स्टार्ट हुआ था ये कब से दिया जा रहा है, तो 1947 से ये दिया जा रहा है, ध्यान रखें इस बात का। थर्टी सेवन नंबर देखते हैं। देखिए रेणुका झील जो भारत में रामसर आर्द्रभूमि क्षेत्र के अंतर्गत आता है, इसका रिलेशन जो है, संबंध जो है किस स्टेट से है? तो इसका संबंध ध्यान रखें हिमाचल प्रदेश से है, बी करेक्ट हो जाएगा। थर्टी एट, निम्नलिखित से किस ट्रॉफी कप का संबंध फुटबॉल खेल से नहीं है? तो जिस ट्रॉफी कप का संबंध फुटबॉल खेल से नहीं है वो है मेयर्स कप, ए हाँ हमारा करेक्ट हो जाएगा। थर्टी नाइन देखते हैं, ओलंपिक ध्वज यानी फ्लैग को सर्वप्रथम किस वर्ष फहराया गया था? तो सबसे पहले इसको जो फहराया गया देखिए नाइनटीन ट्वेंटी में फहराया गया था, ए हाँ हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओलंपिक ध्वज को सबसे पहला एंटवर्प यानी बेल्जियम के ओलंपिक में उन्नीस सौ बीस में इसको फहराया गया था, ध्यान रखें इस बात को, ठीक है। और इस ध्वज का निर्माण बैरोन पियरे डी कोबर्टिन ने किया था, इस बात का ध्यान रखिए, पूछा जा सकता है। फोर्टी नंबर, सूचना क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? देखिए सूचना क्रांति के जनक के रूप में आर्थर सी क्लार्क को जाना जाता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी वन देखते हैं, किस संविधान संशोधन के तहत राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली या पुडुचेरी के निर्वाचित सदस्यों को भी शामिल किया गया था? तो ये जो शामिल किया गया देखिए सत्तरवां संविधान संशोधन के अंतर्गत, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए आर्टिकल 54 के हिसाब से राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचन मंडल के द्वारा होता है, ठीक है, जिसमें कौन-कौन होते हैं? देखिए संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य इसमें होते हैं, राज्य के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य इसमें होते हैं और केंद्र शासित प्रदेश जैसे दिल्ली और पुडुचेरी के निर्वाचित सदस्य इसमें भाग लेते हैं, ध्यान रखें इस बात का। और ये जो है देखिए सत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था नाइनटीन नाइंटी टू में, इसके द्वारा ही इन दोनों दिल्ली और पुडुचेरी को जो है ना केंद्र शासित प्रदेश, इसको भी राष्ट्रपति निर्वाचन संशोधन प्रक्रिया में एड ऑन किया गया। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू देखते हैं हम, ठीक है। लोकसभा के बैठक को गणपूर्ति के अभाव में स्थगित करने का अधिकार किसे है? देखिए इसको स्थगित करने का जो अधिकार है देखिए ध्यान रखें हमेशा लोकसभा अध्यक्ष को है, बी करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी थ्री, किस अनुच्छेद के तहत न्यायालय द्वारा संसद की कार्यवाही की जांच पूर्णतः निषेध है?
तो ये जो है ध्यान रखें, ये आर्टिकल 122 के तहत है। सी करेक्ट हो जाएगा हमारा। अनुच्छेद 122 के तहत कोई भी न्यायालय संसद की कार्यवाही की जांच नहीं कर सकता है, ठीक है। 44, भारतीय संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार के न्याय का वर्णन किया गया है? देखिए इसमें जो है तीन प्रकार के न्यायों का वर्णन किया गया है, बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। पहला जो इसमें वर्णन है वो है सामाजिक न्याय के बारे में, दूसरा आर्थिक न्याय के बारे में और तीसरा राजनीतिक न्याय के बारे में। तो यही तीनों न्याय के बारे में वर्णन किया गया है। 45, निम्नलिखित में कौन स्वतंत्र भारत के पहले सूचना एवं प्रसारण मंत्री थे? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। अंतरिम सरकार से या जब, जब एक्चुअल गवर्नमेंट जब बनी स्वतंत्र भारत की, तो उसमें कौन थे, ये मैंने बार बार आपको बोला है, हमारे क्लासेस चले हैं लूसेंट के भी, उसमें भी मैंने आपको बोला है और मैंने प्रॉपर एक वीडियो ही बना के इसके ऊपर दी है। अगर आपने नहीं देखा है तो गलती आपकी है, ज़रूर ज़रूर जाके वो देखे वीडियो, ठीक है। तो इसमें जो करेक्ट हो जाएगा देखिए सरदार पटेल हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगा हमारा, ठीक है। स्वतंत्र भारत के पहले गृह एवं सूचना प्रसारण मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। ये 23 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को सरकार, अ, सरकार के अंतर्गत ये शामिल हुए थे और पटेल को भारत का प्रथम उप प्रधानमंत्री भी बनाया गया था। ये भी बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है, ध्यान रखें, पूछा गया क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है कि भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे, तो सरदार पटेल थे, ठीक। नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं 46, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है इसमें सुमेलित नहीं है? इसमें जो युग्म सुमेलित नहीं है ध्यान रखें हमारा, इसमें विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया ब्रिटेन ये गड़बड़ है और द्विसदनीयवाद ये यूएसए ये भी गड़बड़ है, ध्यान रखें। चलिए ठीक है, तो इसमें जो है देखिए भारतीय संविधान के विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान से रिलेटेड है, ठीक है, ना कि ब्रिटेन से। और उसके बाद जो है द्विसदनीयवाद यानी बाई कैमरलिज्म ये व्यवस्था ब्रिटेन से लिया गया, ना कि यूएसए से। तो ये दोनों गड़बड़ है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा जापान, ध्यान रखें, और यहाँ हो जाएगा ब्रिटेन, ठीक। चलिए नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट हमारा 47 क्या बोल रहा है, बिहार में लोकसभा तथा राज्यसभा की कुल सीटें क्रमशः कितनी हैं? देखिए बिहार में लोकसभा की और राज्यसभा की जो सीटें की सीटों की अगर हम बात करें तो बिहार में जो है राज्यसभा की हैं टोटल 40 सीटें और लोकसभा की जो है अगर बात करें तो इसमें, अ, सीटों के, सॉरी लोकसभा की 40 सीटें और राज्यसभा की 16 सीटें, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 48, 48 में क्या आ रहा है, 48 में आ रहा है केंद्र राज्य संबंध पर गठित सरकारी आयोग का गठन किस, गठन जो है किस वर्ष किया गया था? तो सरकारी आयोग का गठन जो है ये किया गया था 1983 में, सी करेक्ट हो जाएगा हमारा, ठीक है। ये जो 1983 में इसका गठन किया गया था और इसने 1987 में यानी 1987 में अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार को प्रस्तुत कर दी थी। नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं 49, <coughs> सॉरी, बिरानवेवां संविधान संशोधन के तहत किन भाषाओं को आठवीं अनुसूची के अंतर्गत शामिल किया गया? तो आठवीं अनुसूची के अंतर्गत जो शामिल किया गया, ये देखिए बोडो को शामिल किया गया, मैथिली को किया गया, डोगरी को किया गया, यानी कि उपयुक्त सभी। डी हमारा यहाँ एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर पचास क्या है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी बोला जा रहा है, देखिए भारतीय राजनीति के राजनीति के इतिहास में अभी तक कुल कितने बार दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई गई है? तो अब तक देखिए ध्यान रखें इस बात का, टोटल थ्री टाइम्स, तीन बारी दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई गई है। देखिए पहली बार बुलाई गई थी दहेज प्रथा, दहेज प्रतिबंध विरोधक के अगेंस्ट, ये कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था फर्स्ट टाइम, ठीक है। दूसरा बार बैंक सेवा आयोग विधेयक जब लाया गया था उस समय संयुक्त बैठक बुलाई गई थी, ये कब हुआ था? तो नाइनटीन सेवेंटी एट में हुआ था। थर्ड टाइम जो है आतंकवाद निवारण विधेयक लाया गया था, ये कब लाया गया था? तो ये लाया गया था दो हज़ार दो में। तो ये तीन साल यानी तीन बार जो है संयुक्त बैठक लोकसभा राज्यसभा की दोनों सदनों की बुलाई गई थी, ठीक। चलिए इक्यावन नंबर देखते हैं, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की जो आयु है वो है सिक्सटी टू ईयर्स, सी करेक्ट हो जाएगा। देखिए उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति आयु बासठ वर्ष या उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति आयु की अगर बात की जाए तो पैंसठ वर्ष है, ठीक है। उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट बासठ वर्ष और उच्चतम न्यायालय है ना, उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट सिक्सटी फाइव वर्ष, याद रखिए इस बात को। चलिए फिफ्टी टू देखते हैं, दल बदल विरोध विरोधक अधिनियम को किस वर्ष पारित किया गया था? तो दल दल बदल विरोधक अधिनियम को उन्नीस सौ पचासी में पारित किया गया था, बी करेक्ट हो जाएगा। तिरपन, राष्ट्रीय हरित न्याय अधिकरण यानी एन जी टी, ठीक है, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका मुख्यालय ध्यान रखें न्यू दिल्ली में है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ठीक है। फिफ्टी फोर, विश्व का पहला परमाणु बिजली घर किस देश में स्थापित किया गया था? तो पहला, विश्व का पहला जो बिजली घर है वो रशिया में स्थापित किया गया था, डी करेक्ट हो जाएगा। कब ये हुआ था? तो नाइनटीन फिफ्टी फोर में रशिया में स्थापित किया गया था। फिफ्टी फाइव, बारबरी तथा जमुनापुरी किस प्रमुख, किसकी प्रमुख नस्लें हैं? तो ये जो प्रमुख नस्लें हैं ध्यान रखिए बकरी की है, सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिफ्टी सिक्स देखते हैं, किसी घर में लगे बिजली बल्ब पर दो सौ वोल्ट तथा सौ वाट लिखा हुआ है, उस बल्ब का कुल प्रतिरोध कितना होगा? तो उस बल्ब का कुल जो प्रतिरोध है याद रखें वो फोर हंड्रेड ओम हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगा हमारा, ठीक। फिफ्टी सेवन, पेड़ पौधों की टहनियों के को हिलाने पर फूल पत्तियों का गिरना न्यूटन के किस नियम का एग्जाम्पल है? तो ये जो है देखिए फर्स्ट लॉ ऑफ न्यूटन से, यानी पहला नियम है न्यूटन का, ठीक है। न्यूटन का जो पहला नियम के अनुसार यदि कोई भी वस्तु स्थिर है तो स्थिर रहना चाहिए और यदि गति में है तो वह गति में रहना चाहिए, ठीक है। लेकिन जब तक जब तक कोई बाह्य बल ना लगे, ठीक है, यानी कोई वस्तु स्थिर है उस पर बाह्य बल लगा के उसको हिलाया ना जाए, या कोई वस्तु गतिमान है उस पर बाह्य बल लगा के उसको रोका ना जाए, तब तक क्या होगा, तब तक वो उसी तरह रहेगा। अतः पेड़ पौधे की टहनियाँ को हिलाने से फूल पत्ती का गिरना पहला नियम का एग्जाम्पल में आता है न्यूटन के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 58, प्रकाश का वेग कितना होता है। देखिए प्रकाश का वेग जो है ना three into eight to the power ten metre second होता है। ए हाँ हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए 59 देखते हैं क्या है। 59, 59 में है, ओके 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 यस। चलिए रॉकेट किसके संरक-, संरक्षण नियम के सिद्धांत पर कार्य करता है? तो रॉकेट जो है ध्यान रखें वो रैखीय संवेग के संरक्षण नियम पर सिद्धांत पर काम करता है। 60, सेविंग ब्रश के रेशों का आपस में चिपक जाना किसका उदाहरण है, एग्जाम्पल है? तो ये देखिए पुष्ट तनाव का एग्जाम्पल है, डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 61, फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम का प्रयोग किसकी दिशा का पता लगाने के लिए किया जाता है? तो ये जो है याद रखें प्रेरित धारा की दिशा का प्रयोग पता करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। 62, फोटॉन की खोज किसने किया था? देखिए फोटॉन की खोज जो है ना याद रखें फोटॉन की खोज किया था एल्बर्ट आइंस्टाइन ने, बी करेक्ट हो जाएगा। फोटॉन की खोज 1905 में हुआ था, ठीक है, एल्बर्ट आइंस्टाइन ने किया था। और फोटॉन का भार तथा द्रव्यमान जीरो होता है, ध्यान रखें इस बात को। 63, किस, किसी तत्व का रासायनिक गुण निम्नलिखित में से कौन निर्धारित करता है? ठीक है, तो इसका जो निर्धारण करता है ध्यान रखें इलेक्ट्रॉन की संख्या निर्धारण करता है, सी करेक्ट हो जाएगा। 64, निम्न में से कौन लोह, लोहे का यानी सबसे शुद्धतम रूप है? तो लोहे का जो सबसे शुद्धतम रूप जो है वो है पिटवा लोहा, बी करेक्ट हो जाएगा। 65, <clears throat> पीतल निम्नलिखित में से किसका मिश्रण है? ठीक है, तो पीतल जो है ध्यान रखें तांबा और जस्ता का मिश्रण है, बी करेक्ट हो जाएगा। 66, समुद्र में गोताखोरी करते समय गोताखोर ऑक्सीजन के साथ किस गैस का प्रयोग करता है? तो ऑक्सीजन के साथ साथ देखिए वो हीलियम का प्रयोग करता है, सी करेक्ट हो जाएगा हमारा, ठीक है। नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। 67, सुक्रोज के जल अपघटन से किसका निर्माण किया जाता है? तो सुक्रोज के जल अपघटन से याद रखें किसका किसका होता है, तो ग्लूकोज का होता है और फ्रुक्टोज का होता है, ठीक है, ग्लूकोज और फ्रुक्टोज का होता है, यानी कि डी हमारा करेक्ट हो जाएगा और सी दोनों हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। 68 क्या बोला जा रहा है, देखिए 68 निम्नलिखित से किसका वैज्ञानिक नाम ओरिजा है? ओरिजा सैटिवा है। तो ओरिजा सैटिवा जो है ये ध्यान रखें धान का जो है वैज्ञानिक नाम है, बी करेक्ट हो जाएगा। 69 निम्नलिखित से कौन जो है ग्रेमिनेसी कुल का पौधा नहीं है? तो ग्रेमिनेसी कुल का जो पौधा नहीं है वो है नारियल, ए करेक्ट हो जाएगा हमारा, ठीक है। 70 नंबर देखते हैं, एमाइलेज एंजाइम का स्राव किसके द्वारा होता है? तो एमाइलेज एंजाइम का स्राव जो होता है वो अग्नाशय के द्वारा होता है, ए करेक्ट हो जाएगा। 71 नंबर, विक के बाहरी तथा भीतरी भाग को क्रमशः क्या कहते हैं? तो इसके बाहरी और भीतरी भाग को कोर्टेक्स एवं मेडुला कहते हैं, ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक। <clears throat> किसी विटामिन का रासायनिक नाम टेकोफेरॉल है। किस विटामिन का रासायनिक नाम टेकोफेरॉल है? तो याद रखें विटामिन ई का रासायनिक नाम जो है टेकोफेरॉल है, ठीक है। देखिए अब मैं कुछ विटामिन का नाम बताऊँ, कुछ विटामिन जनरल विटामिन जो हम बोलते हैं उसका जो रासायनिक नाम मैं बता रहा हूँ, ध्यान रखिए, पूछा जाता है एग्जाम में। विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड बोलते हैं, ठीक है। विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल बोलते हैं और विटामिन के को फेलोक्विनोन बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखें इस बात को। तिहत्तर, मलेरिया परजीवी की निम्न में से कौन सी अवस्था संक्रामक है? तो मलेरिया परजीवी की जो अवस्था संक्रामक है वो है स्पोरोजोइट, ठीक है, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 74, चर्चित पुस्तक platform scale for a post pandemic world के लेखक कौन है? तो इसके जो लेखक है ध्यान रखें संगीत पाल चौधरी हैं, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 75, हाल ही में किस राज्य में जल अभिषेक अभियान की शुरुआत की गई? तो जो है इसका जो स्टार्ट हुआ है ये देखिए मध्य प्रदेश में हुआ है, ए हाँ हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए 76 देखते हैं, विजय हजारे ट्रॉफी 2021 के विजेता कौन है? देखिए विजय हजारे ट्रॉफी 2021 के जो विजेता हैं वो हैं मुंबई, सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो 2021 में मुंबई ने उत्तर प्रदेश को हराकर ये ट्रॉफी अपने नाम किया है और विजय हजारे ट्रॉफी जीतने वाली टीम जो है सर्वाधिक बार विजय विजय हजारे ट्रॉफी जो जीतने वाली टीम है वो है तमिलनाडु, पांच बार इन्होंने ये ट्रॉफी जीता है तमिलनाडु ने। सतहत्तर, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में भारत का रैंक जो है, पोजीशन जो है, स्थान जो है क्या है? तो इनका जो पोजीशन है वो है वन थर्टी नाइन्थ, बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। भारत का स्थान एक सौ उनचालीसवां रहा और यह जो रिपोर्ट है यूएन वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट द्वारा इसको जारी किया जाता है, ठीक। चलिए 78 चेकआउट करते हैं क्या है। चलिए विश्व गौरैया दिवस 2021 का थीम क्या था? देखिए विश्व गौरैया दिवस 2021 का थीम था आई लव स्पैरो, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 79, क्या बोला जा रहा है देखिए, हाल ही में तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? तो तंजानिया की जो पहली महिला राष्ट्रपति बनी है ध्यान रखिए सामिया सुलुहू हसन बनी है, सी करेक्ट हो जाएगा। तो पूर्वी अफ्रीका देश तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति की बात करें तो सामिया सुलुहू हसन ये बनी है और ये इन्होंने जो है 2015 से तंजानिया की उपराष्ट्रपति ये थी, अब जाके ये पहली राष्ट्रपति बनी है। 80 नंबर देखते हैं, दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो ये जो है कर्नाटक करने वाला है, डी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक। इक्यासी नंबर देखते हैं, इथेनॉल नीति शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो इथेनॉल नीति शुरू करने वाला भारत का जो पहला राज्य बना है वो है बिहार, बी करेक्ट हो जाएगा। बिहार सरकार ने इथेनॉल उत्पाद नीति 2021 को मंजूरी दे दी है, जिसके जरिए इथेनॉल प्रमोशन नीति बनाने वाला बिहार भारत का पहला राज्य बन गया है। 82 देखते हैं, हाल ही में किस भारतीय अभिनेता को फिल्म आईकीव पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो आईकीव पुरस्कार 2021 से जिन्हें सम्मानित किया गया है वो है अमिताभ बच्चन, ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 83, किस देश ने ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल सहित रक्षा सामग्री की आपूर्ति के लिए भारत के साथ एक समझौता पर हस्ताक्षर किया है? तो वो जो देश है वो है, ध्यान रखें, वो है फिलीपींस। डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। फिलीपींस ने ब्रह्मोस मिसाइल समेत अन्य भी रक्षा उपकरणों के लिए भारत के साथ एमओयू पे साइन किया है। 84, चलिए, हाल ही में की गई घोषणा के अनुसार भारत का पहला भूतापीय विद्युत परियोजना किस केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया जाएगा? तो इसका जो स्टैब्लिशमेंट किया जाएगा वो लद्दाख में किया जाएगा। बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए 85 देखते हैं। 85 में क्या है, भारत का पहला स्वदेशी 9 M M machine pistol, 9 M M जो है मशीन पिस्तौल किसके द्वारा विकसित किया जा रहा है, तो किया गया है। तो ये जो है विकसित किया गया है, ध्यान रखें, डीआरडीओ तथा भारतीय सेना के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ हमारा जो है डी करेक्ट हो जाएगा, ए और सी दोनों ने संयुक्त रूप से मिलकर इसको करा है। 86 देखते हैं। 86 में क्या है, देखिए, किस देश ने जनवरी 2021 में ओपन स्काईज संधि से अपना संबंध तोड़ने का घोषणा किया है? तो ये जो देश ने क्या है वो है अमेरिका ने, ठीक है, ए करेक्ट हो जाएगा। संयुक्त राज्य अमेरिका ने यूएस रशिया द्वारा संधि के लगातार उल्लंघन और सुरक्षा के माहौल में बदलाव के कारण ओपन स्काईज संधि यानी ओएसडी से बाहर निकलने का फैसला किया और वो निकल भी गया है। 87, किस राज्य ने जनवरी 2021 में अपना पहला राजकीय पक्षी जो है महोत्सव जो है कलराव का आयोजन किया? तो इस पहला जो ये आयोजन हुआ है वो करा है बिहार गवर्नमेंट ने, ठीक है। बिहार के पहले राजकीय पक्षी महोत्सव यानी बर्ड फेस्टिवल कलराव की शुरुआत जमुई जिले के नागी नकटी बई सेंचुरी से करी गई है, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। चलिए 88 देखते हैं क्या है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नए महानिदेशक जो हैं वो हैं सुबोध कुमार जायसवाल। डी हमारा यहाँ एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। नवासी नंबर चेकआउट करते हैं। <clears throat> हाल ही में सत्यपाल की मृत्यु हो गई है, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो सत्यपाल जी का जो संबंध था वो था फैशन डिजाइनर वो थे, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। नब्बे नंबर देखते हैं, one nation one ration card योजना लागू करने वाला भारत का पहला राज्य संयुक्त रूप से कौन है? तो संयुक्त रूप से जो पहला राज्य है वो देखिए वो है राजस्थान और कर्नाटका। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक। चलिए 91 देखते हैं, डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया है? तो डब्ल्यू एच ओ ने मलेरिया मुक्त जो घोषित किया है वो किया है, ध्यान रखें, अल सल्वाडोर को। सी करेक्ट हो जाएगा। 92, सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 के तहत किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का खिताब दिया गया है? तो सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का खिताब जो मिला है वो है छिछोरे। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 93 देखते हैं, ओके चलिए 93 ओके निम्नलिखित में से कौन सा देश जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी करेगा? तो 2023 की जो मेजबानी करने वाला है वो भारत है जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की, ठीक, बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो 2023 की मेजबानी भारत करेगा और वर्ष 2021 में इसका जो आयोजन है देखिए इटली में होने वाला है और 2022 में इसका आयोजन कहाँ होगा? इंडोनेशिया में। 23 में ये इंडिया में आने वाला है, ठीक है। 94 देखते हैं, चलिए। केंद्रीय केंद्र सरकार किस संस्थान के सहयोग से गेमिंग और अन्य संबंधित क्षेत्रों में उत्कृष्टता केंद्र बनाएगी? तो ये जो बनाने वाली है सेंट्रल गवर्नमेंट, वो बनाने वाली है देखिए आईआईटी बॉम्बे के सहयोग से। सी करेक्ट हो जाएगा। 95 हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एस सी एस टी छात्रों के लिए 101 करोड़ रुपए की छात्रवृत्ति की स्वीकृति दी है? तो ये दिया गया है देखिए ओडिशा गवर्नमेंट के द्वारा। डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 96 देखते हैं, दस वर्ष पहले पिता की आयु पुत्र की आयु से तीन गुनी थी, दस वर्ष बाद पिता की आयु पुत्र की आयु से दो गुनी होगी, तो वर्तमान में पुत्र की जो आयु है वो क्या होगी? बी हमारा करेक्ट हो जाएगा तीस वर्ष, ठीक है, बी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा तीस वर्ष। चलिए 97 देखते हैं क्या है 97। किसी वस्तु को 1100 में बेचने से प्राप्त लाभ उस वस्तु को 500 रुपये में बेचने से हुई जो प्राप्त हानि का दोगुना है, तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करना है कितना होगा। तो वस्तु का जो क्रय मूल्य है वो 700 रुपये हो जाएगा, डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 98 देखते हैं क्या बोला जा रहा है। छः आदमी किसी काम को छः दिन में पूरा कर सकते हैं, उसे दोगुना कार्य को आठ दिन में पूरा करने के लिए कितने अतिरिक्त आदमियों की आवश्यकता होगी? तो इनको जो अतिरिक्त आदमियों की जो आवश्यकता होगी वो अट्ठारह आदमी लगेंगे, सी करेक्ट हो जाएगा। 99 देखते हैं क्या है। एक विद्यार्थी अपने घर से विद्यालय पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाने पर छः मिनट में छः मिनट की देरी से पहुंचता है। यदि वह छः किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चले तो वो समय से चार मिनट पहले पहुंच जाता है। तो उसके घर से विद्यालय की दूरी कितनी है? उसके घर से जो विद्यालय की दूरी है वो फाइव किलोमीटर्स होगी। सी करेक्ट हो जाएगा। आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन भी देख लेते हैं। एक तांबे के बने गोले का व्यास 9 सेंटीमीटर है, इसे 2 सेंटीमीटर व्यास वाला तार बनाया गया तो इस तार की लंबाई कितनी होगी? देखिए इस तार की जो लंबाई है वो 121.5 सेंटीमीटर्स होगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का Edu Teria का वॉल्यूम नंबर टू का प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री। उम्मीद करता हूँ ये प्रैक्टिस सेट आपको काफ़ी पसंद आया है और इस प्रैक्टिस सेट में जो कट ऑफ दिया गया था 73 मार्क्स, उसको आपने टच किया होगा, उससे भी अच्छा परफॉर्म किया होगा। तो वीडियो को लाइक करें, अपने अटेंडेंस को दर्ज करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए आज के लिए बस इतना ही। Till then take care, bye bye and God bless you all.